Hey guys, good evening, welcome to use of time by anupriya anand। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। समय को व्यर्थ ना करते हुए चलते हैं आज के टॉप क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चन नंबर वन ध्यान से देखिए। निवेश गुणक निवेश का प्रभाव किस पर दर्शाता है? सवाल ध्यान से सुनिएगा। निवेश गुणक निवेश का प्रभाव किस पर दर्शाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, आय पर दर्शाता है। निवेश का प्रभाव किस पर दर्शाता है? आय पर। ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दो, निम्नलिखित में से क्या कृषि मूल्य नीति से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से क्या कृषि मूल्य नीति से संबंधित नहीं है? तो लाइसेंस प्रणाली, ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तीन, यदि किसी माल की मांग ऋणात्मक आय लोच है और घनात्मक धनात्मक मूल्य लोच है तो वह कैसा माल है? बताइए। यदि किसी माल की मांग की ऋणात्मक आय लोच है और धनात्मक मूल्य लोच है तो वह कैसा माल है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, निम्न स्तरीय माल है। कैसा माल? निम्न स्तरीय माल। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चार, उत्पादन के उपादान की अवसर लागत कितनी होती है? उत्पादन के उपादान की अवसर लागत कितनी होती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जो किसी अन्य प्रयोग में अर्जित की जा सकती हो। तो ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पाँच, निम्नलिखित में से क्या भारत की विदेशी मुद्रा प्रारक्षित पूंजी का अंग नहीं है? बताइए, निम्नलिखित में से क्या भारत की विदेशी मुद्रा प्रारक्षित पूंजी का अंग नहीं है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, बैंकों और कॉरपोरेट संस्थाओं द्वारा धारित विदेशी मुद्रा और प्रतिभूतियां। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर छः, किसी व्यक्ति के अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा निम्नलिखित में से क्या जारी किया जाता है? बताइए, किसी व्यक्ति के अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा निम्नलिखित में से क्या जारी किया जाता है? तो बंदी प्रत्यारक्षीकरण जारी किया जाता है। क्या किया जाता है? बंदी प्रत्यारक्षीकरण। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सात, दबाव समूहों के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? बताइए, दबाव संब-, दबाव समूहों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है पूछा गया है, कौन सा सही नहीं है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, दबाव समूहों का लक्ष्य सरकार पर कब्जा करना है, तो ये सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक आपका आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर आठ, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के निर्णय को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए या एक, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर नौ, निम्नलिखित में से क्या बहुल कार्यपालिका का उदाहरण है? बताइए निम्नलिखित में से क्या? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा स्विट्जरलैंड। ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर है, ये बहुल कार्य कार्यपालिका का उदाहरण है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दस, भारत के संविधान में शामिल राजनीति के निर्देशक सिद्धांतों को अवधारणा किसके संविधान से ली गई थी? बताइए। भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, आयरलैंड के सिद्धांत से ली गई थी। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर ग्यारह, पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई थी? पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई थी? तो दोस्तों बाजीराव के काल में ये समाप्त की गई थी। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बारह, राजा खरवेला किसके चेदी वंश के महानतम शासक थे? बताइए राजा खरवेला। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि कलिंग। याद रखना है किसके चेदी वंश के महानतम शासक थे? तो कलिंग के। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तेरह, पाकिस्तान नाम किसने गढ़ा था? बताइए पाकिस्तान जो नाम है ये किसने गढ़ा था? चौधरी रहमत अली ने। किसने? चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान नाम गढ़ा था। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चौदह, किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हुआ? बताइए किस चार्टर्ड एक्ट से? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि चार्टर्ड एक्ट 1833, यानी कि अठारह सौ तिरासी। चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तिरासी से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हुआ था। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पंद्रह, परिसंघ बनाने का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? बताइए परिसंघ बनाने का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? तो दोस्तों नेहरू रिपोर्ट ने। कब? तो 1928 में। याद रखना है, ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सोलह, वलयाकार रूप में नदियां किस दिशा में बहती है? बताइए वलयाकार रूप में नदियां किस दिशा में बहती है? तो दोस्तों वलय के समान बहती है, तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सत्रह, बाल्टिक सागर के बंदरगाह व्यापार के लिए सर्दियों में भी क्यों खुले रहते हैं? बताइए। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह गर्म सागर धारा उस क्षेत्र में बहती है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर अठारह, जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किसके आधार पर किया जाता है?
सवाल ध्यान से सुनिएगा, जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किसके आधार पर किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, वर्षा के आधार पर जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किया जाता है। याद रखना है, वर्षा के आधार पर। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रमुख दक्षिण पश्चिम एशियाई तैल क्षेत्र कहाँ स्थित है? बताइए, प्रमुख दक्षिण पश्चिम एशियाई तेल क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है फ्रांस फा, सॉरी फारस की खाड़ी के तट के क्षेत्र में। कहाँ पर? फारस की खाड़ी के तटीय क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बीस, निम्नलिखित में से किसके भीतर बृहस्पति का गैलीलियन उपग्रह नहीं है? बताइए, निम्नलिखित में से किसके भीतर? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, डिमोस के भीतर। किसके भीतर? डिमोस के भीतर। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर इक्कीस, शीत संवेदी पादपों की झिल्ली लिपिड में क्या होता है? बताइए, शीत संवेदी पादपों की झिल्ली लिपिड में क्या होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, उच्च अनुपात में असंतृप्त वसा अम्ल होता है। तो ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर बाईस, श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है? श्वसन कैसी प्रक्रिया मानी जाती है? उपचयी प्रक्रिया। तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर होगा, श्वसन उपचयी प्रक्रिया मानी जाती है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तेईस, भ्रूण के पोषण में कौन सी संरचना सहायक होती है? भ्रूण के पोषण में कौन सी संरचना सहायक होती है? पीतक झिल्ली। तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चौबीस, मानव मस्तिष्क का कौन सा अंग निगलने और उगलने का नियामक केंद्र है? मानव मस्तिष्क का कौन सा अंग? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि मेडुला ऑब्लो ऑब्लोंगेटा। ये मानव मस्तिष्क का ये ऐसा अंग है मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये अंग निकालने, निगलने और उगलने का नियामक केंद्र है। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में से किस पशु में पार्श्व रेखा संवेदी अंग नहीं होता? बताइए, निम्नलिखित में से किस पशु में? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा सी हॉर्स। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर छब्बीस, सवाल नंबर 26 में क्या पूछा गया है कि पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि किसमें पाई जाती है? पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि, तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, नर कॉकरोच में। किसमें पाई जाती है? नर कॉकरोच में जो है पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि पाई जाती है। याद रखना है, नर कॉकरोच जो होते हैं उनमें। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सत्ताईस, प्रतिरोध रंग कोड में चौथा बैंड किसका घोतक है? बताइए, प्रतिरोध रंग कोड में चौथा बैंड किसका घोतक है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, सहायता स्तर का। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट आंसर है। अगर आप इस इससे पिछली वीडियोस को देखना चाहते हो तो आई बटन पे देख सकते हो, ऊपर ऐसा आई बटन दिख रहा होगा। और पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए, उसके बाद बेल आइकन को दबा देना। सब्सक्राइब करने के बाद ही आपको ये घंटा दिखेगा, उस घंटे को प्रेस कर देंगे तो क्या होगा, मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। अगर आपको और भी वीडियोस देखनी है तो नीचे आई नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर मनचाही वीडियोस देख सकते हो। सवाल नंबर अट्ठाईस ध्यान से देखिए। खगोल भौतिकी में बाह्य अंतरिक्ष में परिकल्पित होल को जहां से तारे और ऊर्जा निकलती है उसका क्या नाम दिया गया है, बताइए। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा, ध्यान से सुनिए सवाल। खगोल भौतिकी में बाह्य अंतरिक्ष में परिकल्पित होल को जहां से तारे और ऊर्जा निकलती है उसे क्या नाम दिया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि व्हाइट होल का नाम दिया गया है। याद रखना है, ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर उनतीस हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन को किससे अवमंदित किया जाता है? न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन को किससे अवमंदित किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, मॉडरेटर से अवमंदित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर होगा मॉडरेटर। अगले प्रश्न को देखिए, ये हमारा अंतिम प्रश्न है। वीडियो अगर अच्छा लगता हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता है, बस मुझे खुशी मिलती है, तो लाइक जरूर कीजिएगा। वीडियो को जितना शेयर कर सकते हो अपने कॉन्टैक्ट में, आपके जान पहचान में कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो competitive exams की तैयारी कर रहा है तो उन तक ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन होते हैं सारे टॉप सिलेक्टेड general awareness और करंट अफेयर होते हैं। तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और आप खुद तैयारी कर रहे हो तो तैयारी डेली कीजिए, क्लास डेली लीजिए, तैयारी जोरदार होती रहेगी। सवाल नंबर तीस हमारा अंतिम प्रश्न है, ध्यान से देखिए। अंगुली लेखन विज्ञान को सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? अंगुली लेखन विज्ञान को सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? तो अंगुली छाप के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends, thanks for watching my video.